हेलो तो टेंडर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज की रेक्ट शुरू करते हैं उससे बिले आप लोग को मैं दिल से शुक्रियादा करता हूँ क्यूंकि आपने जो मेरी सुबे की पब जी वाली वीडियो पर जो आपने सपोर्ट और प्यार दिखाया वह माइंड ब्ल बस एक अलग तरीकी का मैसेज भी दिया हूँ ताकि आप लोग को वीडियो अच्छी से पसनाया होगा नहीं देगा है तो यहाँ पर कार्ड डिस्क्रिप्शन कमेंड में लिंक देता हूँ आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं आज भी बहुत ही गर्मा गर्म टेक्नूस य नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए तो पहले कबर के बात करते हैं यहाँ पर एपल से आप कोई बैट न्यूस नहीं अभी थोड़ी सी अच्छी ख़बर है जहाँ पर सुनके आपको तोड़ा रहात मिलेगी एपल के यहाँ पर जो नए आइफोंस आएंगे ना इस साल 2019 ऐसा बता है जारे कि उनकी जो प्राइस इस बार होगी न वह एकदम सीमिलर होगी अगर आप उसको 2018 वाले आइफोंस से कंपैर करते हैं और हमें बता है कि जब भी एपल अपने नए आइफोंस को लांच करते हर साल उनकी फोन की प्राइस को बहुत बढ़ा देता है इस भी होगे लेकिन प्राइस एपल जो वह सीमिलर रखेगा बढ़ाएगा निए वैसे 2018 वाले फोन भी प्राइस काफी हाई थी थैंक्फुली इस साल अगर बढ़ा देगा ना तो फिर तो इंडिया से तो एक देमी तबादला हो जाएगा आप मुझे करके बताए कि क्या लग आपको कंट्रोलर भी मिलेगा प्लस उन्होंने सचिन सागा वियर गेम भी लेकिया गया है उस हेडसेट के अंदर आपको खेलने के लिए 15 रुपे इसके जो वो प्राइस है और डेली के अंदर जो तीन दिन का कोई इवेंट चल रहा है इंटरनेशनल गेमिंग वाला इंफ कुछ मिलता है 1500 किलिमेटर पॉर और की स्पीड में सामना बॉलिंग दालेंगा और उसके आप मज़े ले सकते मतलब ध्यान रखना इसको लगानी के बात घर के अंदर मतलब कुछ इसाब मार के कुछ तोड़ मत दाला मना आपकी तुकड़े हो जाएगे लेकिन अगर आप क्रिकेट फैन है तो आप यह वाले हैटसेट लेके मज़े करिए तो अब अबर की तरफ से वैसे काफे कमाल की ख़बर आ रही है और इंडिया में अगर आप अगर आप उबर की सर्विस इस्तेमाल करते तो उबर ने उनके एप्लिकेशन में अभी एक नए फीचर को जो वो एड़ कर दिया है और यूजिली क्या होता है कि जब भी आपको क्याप्स बुक करने होती है तो आप ड्राइवर को जो कॉल करते तो नॉर्मल मुबाइल नेटवक से जो कॉल करते लेकिन अभी उपर ने उनके एक नए फीचर को डाल दिया है और वो एक फ्री इंटेनेट क की और ये विज-ओओर ऑफी में इंटेनेट की धुवरारा अगर कहीं से कनेट कर लेते तो वो ड्राइवर को कॉल करते और फीमेल के इच्छी बात था है कि नॉर्मली जब वो पहले कॉल करती थी तो network से उनका number भी चला जाता था ये free internet call से उनका number भी यहाँ पे नहीं जाएगा हाला कि पिछले सल October में ये service को Uber ने लाया था लेकिन इंडिया में अभी इसको ले के आ चुका है तो जाईए Uber का app install कर लिजी और free में internet से call करिए तो यवे Xiaomi के तरफ से वैसे काफे अच्छी ख़बर आ रही है और recently यहाँ पे Xiaomi के CEO है Lee Jun उन्होंने यहाँ पे Vivo के पर एक post द्वारा ये confirmed किया है कि आने वाले जितने भी वो लग Xiaomi के smart phones launch करेंगे न उनका जो main focus होने वाला है वो camera के department में होने वाला है मतलब for example Xiaomi का Mi Mix 3 अगर आप देखेंगे तो जब वो launch हो आता तो उस टाइम पर DxO Mark के अंदर top 3 पर था अभी तो नीचे आ गया है लेकिन उन्होंने यह focus के साथ में जो वो launch कहा था उस phone को अभी Redmi Note 7 ही देख लो 48 MP वाला camera वाला scene चल रहा है तो उन्होंने यह बता है कि 2019 में जितने भी Xiaomi के smartphone के launch करेंगे वो उसके अलावा भी बहुत सारे features तो होगे लेकि camera जो वो main priority होगा और camera में आपको बहुत ही कमाल की नए-ने features जो देखने को मिलने वाला है यह जो उन्होंने confirmed करें तो मेरे साब से हम सभी लोग लिए बहुत ही अच्छी बात है कि जो budget phone भी Xiaomi के आएंगे ना हमें बहुत ही तगड़ा camera देखने को मिलने वाला है और यह confirmed किया है उनके खुद के CEO ली जुन ने तो recently यहाँ पे French की एक company है Curve 1 करके उन्होंने यहाँ पे एक नए Curve camera sensor को जो वो develop किया है जो मेरे साब से आप इसको एक future camera sensor जो बोल सकते है अब यह जो camera sensor है वैसे normal जो flat camera sensor होता है उससे बहुत ही different है इसमें अभी आप लोगों को बहुत ही sharp image जो देखने को मिल सकती है आपको wide angle shots भी काफी sharp मिलेंगे low light में भी बहुत ही अच्छी pictures मिलेंगे उसके अलावा भी बहुत सारे improvements ही ले की आएगा उन्होंने लगबख से 6 साल इसमें मेहनत करी उसको develop किया है 8 patent file किया था फाइनली उन्होंने इसको develop करके अब यह वो दीरे दीरे इसको smart phones के अंदर cameras के अंदर, drones के अंदर, autonomous cars हर जगा पे इसको जो ले के आएगे और बड़ी बड़ी companies इसका इस्तिमाल करीगे तो curved camera sensor भी दोस्तों आ चुका है और मुझे लगता है यह future है इसके दोरा बहुत अच्छी quality वाले pictures और बहुत सारे नही नहीं चीज़े आप यहाँ पे कर सकेंगे अपने smartphone से आप कितना जल्दी कौन से company इसको ले के आती है यह तो हमें कुछ time में ही जो पता चलेगा तो यहाँ पे OPPO के तरफ से खावर आ रही है और OPPO का जो F11 Pro यह जो smartphone ने F9 Pro का successor बनके आएगा और अभी recently इसके कुछ renders वगिरा भी निकले थे जो काफी cool लग रहे थे यह जो smartphone ने इंडिया में अभी जो फैप के महिने में नहीं बलकि first week of March में आपको जो देखने को मिलने वाला है अभी ऐसी ख़बर निकल कर आ रही है यह phone मेरे पास भी आएगा कुछ time मर तो आपको इसके बारे में ज़रू से बता दूगा तो recently यहाँ पर दोस्तो MIT और University of Madrid के बड़े-बड़े researchers ने मिलके एक ऐसी technology को develop किया है यह सोच के ऐसा लगता है कि आप देख लो technology कहां से कहां पहुँच गई अब यहाँ पर उन्होंने एक super thin sheet को जो वो develop कर दिया है और यह क्या करता है कि normally यह क्या होगा कि आप अपने phone को इसके द्वारा Wi-Fi से जो वो charge कर सकते हैं जी हाँ मतलब normally जो Wi-Fi और Bluetooth का जो signal होता ना जो transmit होता ना वो electromagnetic waves के द्वारा होता है यह क्या करता है उसको electrical energy में convert कर देगा तो यह जो sheet होगी अगर आप कहीं पर दिवारा पर चिपका देगे और उस environment में जाते हैं तो यह क्या करता है कि Wi-Fi को जो वो air में से harvest करेगा और आपके Wi-Fi से आपके phone में जो वो charge करेगा और पहले तो thankfully यह ख़बर इंडिया की नहीं है दूसरी बात Facebook पर यहाँ पर जब यह मैंने post देखा तो language देखके ऐसा लग रहा है कि शाय से यह Indonesia या फिर Philippines जैसी को country हो सकती है उसके बात यहाँ पर authenticity में अभी confirmed नहीं कर सकता है मुझे नहीं बता लेकिन हाँ एक post तो आया है इससे regarding और जिनके साथ यह हुआ है उन्होंने खुद यहाँ पर post करके जो बताया या फिर हो सकता है उनके को relatives होगा अब यह ऐसी ख़बर निकल कर आई है मुझे पता नहीं यह सब चीज़े क्या है सही है गलत लेकिन कुछ उल्लू भी होते हैं अब जैसी कि लड़का कुरला में अपनी जान ले लिया कुछ होते हैं शाय से यह भी एक ऐसा उल्लू होगा जिसने से हरकत किया होगा आप मुझे comment करके बता कि क्या लगता है यह ख़बर सही है या फिर एक अफ़ा भी हो सकती है तो यहाँ पर British Gallery के ओनर आइडिन मैलर ने एक बहुत ही कमाल की robot को जो वो develop कर दिया है और हमने कभी नहीं सुचा था कि technology इतनी advance हो सकती है अभी AI DA करके एक ऐसे उन्होंने ultra realistic robot को बनाया है जो यहाँ पर क्या करेगा कि आपकी drawing कर सकता है आपको वो observe करेगा और उसके आतमे एक pencil होगी और उससे वो आपकी face को बना सकता है यह बहुत ही बड़ी बात है कि एक robot यहाँ पर इस तरीके का काम कर रहा है वैसे उसमें ऐ एसा वो लोग AI जो फिट करने वाला है ऐसी technology होने वाली है जो उसके आख होगे ना जो अंदर होगी वो आपको observe करेगी आप move करेगी तो वो आख आपको follow करेगी और facial expressions अगर आप ऐसे करते तो robot भी साथ में ऐसे करेगा मतलब यह सारी चीज़े वो लोग बना रहे जो मेरे सबसे बहुत ही कमाल की चीज़े उसके द्वारा वा आपके ड्रॉइंग भी कर सकता है अब धिरे धिरे इस पर काम चल रहा है और कितना जल्दी उसको लोग काम में लेके आते यह तो नहीं पता लेकिन technology देख लो दोस्तों कहां से कहां पहुँच गई है तो यह पर दोस्त पर याहो से वार्टसप बनाने का यहापर आईडिया बिला था मतलब अगर yahoo नहीं होता था तो whatsapp भी नहीं होता था yahoo से ही उनको एक idea मिला था और उनने ये सुछा था कि जो features yahoo भी नहीं है क्यों आप उसको whatsapp में जो वो integrate करें और उसके वज़े से उनको idea मिला और आज वो whatsapp आप इस्तेमाल करतें आज के लिए टेकनोस पसंद आगे अगर आपको पसंद आए तो अब ज़रू से इस वीडियो को लाइक करिए मैंसे आप लोग के लिए daily टेकनोस दारूँगा आप लोग को ऐसे ही update करतारूँगा मिलते आप से लिए वडियों में ग्रेव वडियों के साथ आप ट्यून वेगे टेकनोस अब केप लिए आपको लोग के लिए